तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में। तो यार अगर आप Redmi Note 8 के यूज़र हैं तो आपके लिए यहाँ पर एक गुड न्यूज़ निकल कर सामने आ रही है। यार पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप ग्लोबल यूज़र हैं, अगर आपको अभी तक अपडेट नहीं मिली है तो मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। और अगर आप इंडियन यूज़र हैं तो आपको बहुत सारे बग्स देखने को मिल रहे हैं इंडियन रोम में MIUI 12.0.1.0 में। तो यार यहाँ पर ये एक नई अपडेट जो है वो पुश कर दी गई है Xiaomi की तरफ से miui 12.0.2.0। ये GLOBAL UPDATE है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने इसे फुली इंस्टॉल किया हुआ है। तो दोस्तों यार आपको मैं सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, आपको ये अपडेट कब मिलेगी, कौन से बग फिक्स होंगे। तो यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है, क्योंकि आपके लाइक एंड सब्सक्राइब से ही आप मोटिवेशन मिलती है। तो चाइना में MIUI 12.0.3.0 की अपडेट जो है पुश कर दी गई थी, मैंने इस पे वीडियो बनाई थी, आपको इन्फॉर्मेशन दी थी। पर यार इसके बाद जो है मुझे पता चला ग्लोबल में भी एक नई अपडेट पुश कर दी गई है MIUI 12.0.2.0 की। इसमें भी नवंबर का सिक्योरिटी पैच लेवल देखने को मिल जाता है। ये बिल्कुल ही सेम अपडेट है। इसमें क्या कुछ नया मिलता है तो यहाँ पर आपको लैंडस्केप में अब जो है वो कंट्रोल सेंटर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर दोनों साइड में तो आपको यह काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। और यहाँ पर जो स्काई ऑप्शन मिलती है हमें एडिट में जाकर गैलरी में, तो इसमें कुछ जो है नए अफेक्ट जो हैं वो शामिल किए गए हैं। काफ़ी सारे पहले भी थे, अब यहाँ पर और शामिल कर दिए गए हैं। इससे ज़्यादा यार इस अपडेट में मुझे कुछ भी नया देखने को नहीं मिला। और ऑब्वियसली यहाँ पर नवंबर का सिक्योरिटी पैच लेवल हमें देखने को मिल जाता है। तो यह सवाल यहाँ पर आ जाता है कि यार ये अपडेट कब मिलेगी, क्या कुछ फिक्स हुआ है। तो यहाँ पर आप देखेंगे अभी भी ये अपडेट जो है वो अंडर टेस्टिंग है। अपडेट अभी जो है वो फुली यूज़र को देखने को नहीं मिले है, मिली है। तो आप इसे डाउनलोड फिर से भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये अंडर टेस्टिंग है। सिर्फ चाइना में ही फुल रोल आउट हुआ है फुल चेंज लॉग के साथ। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है उस वीडियो का, तो आप फुली चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर यार ये अपडेट जो है वो ग्लोबल यूज़र के लिए जो है टेस्टिंग पर्पस के लिए फिक्स की गई है। आपको पता है पहले ग्लोबल में आती है, उसके बाद ही इंडिया में अपडेट्स आती हैं। तो ये अपडेट जो है नवंबर के सिक्योरिटी पैच लेवल के साथ रिलीज कर दी गई है। तो अगर आप यार यहाँ पर ग्लोबल यूज़र हैं तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, आपको मिल जाएगी। अगर आप इंडियन यूज़र हैं तो बहुत ही बेहतरीन बात है, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे फ़ोन बहुत ही स्मूथ है, बहुत फास्ट है। बैटरी भी जो यहाँ पर है वो ठीक कर दी गई है, मेरे को कोई यहाँ पर इशू नहीं आया बैटरी में भी।
हीटिंग इशू भी नहीं है, तो रोम जो है वो बहुत ही स्मूथ है, नो इशू एट ऑल। तो दोस्तों अगर आप ग्लोबल यूज़र हैं तो आपको ये अपडेट जो है वो बहुत ही जल्द देखने को मिल जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि टाइम लगने वाला है, तो आपको विद इन टेन डेज़ ये अपडेट मिल जाएगी, क्योंकि ये अंडर टेस्टिंग है, जब भी अंडर पूरी टेस्टिंग होगी तो मिल जाएगी। इंडिया में दोस्तों आपको मालूम ही है, पहले ग्लोबल में आती है फिर इंडिया में आती है, तो हमें बीस, बीस तारीख के आसपास, बीस दिसंबर के आसपास ये अपडेट इंडिया में भी देखने को मिलेगी with November security patch level. इसमें सब कुछ फिक्स कर दिया गया है। तो यार ये सारी इंफॉर्मेशन थी यहाँ पर Redmi Note 8 के बारे में MIUI 12.0.2.0।